छतरपुर जिला नगर परिषद में खजुराहो के अंतर्गत आने वाले वार्ड चार में अन्य वार्डों की तुलना में विकास से अपेक्षित रखा गया है। वार्ड में बिजली के खंभे में कई महीने से बंद पड़े हैं, जिसमें शंकर गांव विश्वकर्मा कॉलोनी में बजरंगगढ़ शामिल है। यहां पर नगर परिषद में खजुराहो के द्वारा खंभों में एक बल्ब लगा रहता है, जो दिन भर जलता रहता है और पूरी रोड लाइट बंद पड़ी है। इसको लेकर समाज सेवी गणेश रैकवार कई महीनों से खबर दिखा रहे हैं, लेकिन अधिकारी कर्मचारियों की अनदेखी मची है। वार्ड में विधिवत रूप में सभी खंभों में खराब बल्ब हटाकर अच्छी गुणवत्ता की स्ट्रीट लाइट लगाई जाए। वार्ड चार में कई ऐसे गरीब घर हैं जिन्हें अभी तक आवास योजना का लाभ नहीं दिया गया है, उन्हें लाभ दिया जाए। वार्ड चार शंकरगढ़ में बने सुलभ शौचालय में नियमित सफाई नहीं होती है, जिसका सुधार किया जाए और सफाई नियमित कराई जाए। शासन द्वारा लाई जा रही समस्त योजनाओं के खजुराहो में समस्त वार्डों में प्रचार वाहन अथवा कर्मचारियों को घर घर जाकर सर्वेक्षण कर योजनाओं से वंचित वार्ड वासियों को लाभ पहुंचाया जाए। खजुराहो में बने चिल्ड्रन पार्क में पानी के लिए पानी की व्यवस्था एवं शौचालय व्यवस्था की जाए। सीएमओ एकता अग्रवाल खजुराहो ने कहा, वार्ड की समस्याओं को लेकर एक आवेदन आया है। समाज सेवी गणेश रैकवार ने कहा, वार्ड चार में दो माह से खंभों में लाइट बंद पड़ी है, अधिकारी बेखबर है। वहीं दूसरी ओर जहां अधिकारियों के खजुराहो में बंगले हैं, वह रात भी दिन की तरह चमकता है, तो फिर हम गरीबों के साथ अन्याय क्यों? हमें अन्य वार्डों की तरह अपना वार्ड का भी विकास चाहिए। हमारे लोगों के कच्चे घर आवास के पास नहीं किए गए, जल्द सूची बनाए और वंचित लोगों को आवास दे। मैं अपने लोगों के साथ अन्याय नहीं होने दूंगा। शंकरगढ़ में बने सुलभ कॉम्प्लेक्स पर नियमित साफ सफाई हो। शासन द्वारा लगाई गई सभी योजनाओं को हम गरीब लोगों तक पहुंचाया जाए। इसके साथ नगर एवं वार्ड की उक्त समस्याओं को लेकर समाज सेवी एवं पत्रकार गणेश रैकवार ने 20 दिन को अल्टीमेटम दिया है, जिसमें समाज सेवी गणेश रैकवार सहित दर्जनों लोग मौजूद रहे।